घर में जाड़ू खरिते समय भूल कर भी ना करें ये गलती नहीं तो रूठ जाएंगी मालक्षमी नमस्कार दोस्तों मैं हूँ प्रियंका और आपका मेरी यूटूब चैनल पर मोश्ट स्वागत है हिंदू मानता के उंसार धन तेरश को जाड़ू करिंना सुब माना जाता है ऐसा माना जाता है कि इस दिन जारू करिंने से घर में मालक्षमी का बास होता है अगर आप भी तंगी से गुजर रहे हैं या चल्दी धन्वान बनने का सपना देख रहे हैं तो यह धन तेरस पर किया गया यह उपाय आपकी मदद कर सकता है जाड़ू को सास्त्रों में मालक्षमी का स्वरूब माना जाता है धन तेरस में जाड़ू तो सभी खरीदते हैं पर उनसे जुड़े नियम ना जानने से मालक्ष्मी को खुष करने के वजह नाराज हो जाती हैं तो धन तेरस पर जाड़ू खरीद कर जब घर लाएं तो उसके हैंडल में सफेद रंग का धागा बांदे उसको चंदन धूब दीब से अच्छी तरह फूजा करके घर पे रखे और दूसरा नियम जाडू पर पैर ना मारें ऐसा करने से मालक्षमी नाराज हो जाती है मंगलवार, सनिवार, रविवार को कभी भी जाडू खरीद कर घर में ना लाएं इस दिन जाडू खरीदने से आपके घर में कलैका वाताबरण हो जाता है आपके परिवार में सुखसान्ती नहीं रहती है एक साथ तीन जाड़ू खरीदे ऐसा करना बहुत ही सबुन माना जाता है मालक्षमी का वास होता है आपके घर में जोड़े के संचे में जाड़ू बिल्कुल भी मत करीदे आप तीन नहीं खरीद सकते हैं तो एक ही जाड़ू खरीदे लेकिन आप दो चार ऐसे जाड़ू बिल्कुल मत खरीदे जाड़ू को ढखकर रखें खुले में जाड़ू को बिल्कुल भी मत रखें खुले में जाड़ू को रखने से घर में कलय का वाता बरण होता है इससे मालक्षमी आपके घर में बाज करती हैं बट ये जाड़ो जो आप दान कने मंदिर में उस जाड़ो को आप धन 13 के दिन खरीद के ही अपने घर पे लाएं और दिवाली वाले दिन सूरियोदय से पहले उसे मंदिर में ले जाकर दान कर दें ऐसा करने से आपके घर में ब पसंद आये हो तो लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस जानकारी को अपने फैमिली फ्रेंडों के साथ सेयर करना बिलकुल भी मत भूली क्योंकि जाड़ों से जुड़ी ये सारी गलतियां कोई भी ना करें जिससे मालक्षमी उनके घर से रोट जाये तो आप लोगों से मैं उम्मीद करते हूं कि आप लोग मेरी वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंडों के साथ सेयर करेंगे थैंक्स फॉर वाचिंग डियर